हेलो डियर, मैं भूतेश आपका E1 coaching center YouTube channel पर बहुत बहुत welcome करता हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीन बातें बताने वाला हूँ और जो सबसे पहली बात है मैं ये कहूँगा कि हर एक एस्पिरेंट को ये सुननी चाहिए आज के दिन, अगर आप वाकई में अगले साल एक गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं, ठीक है, आपके लिए बहुत ही गोल्डन पीरियड है, तो ये बात सबको देखनी। तीन बातें मैं क्या बताऊँगा आपको। एक तो कि अभी फ़िलहाल बेस्ट टाइम क्यों है एसएससी 2023 के एस्पिरेंट्स के लिए। अभी बिल्कुल बहुत ही बढ़िया टाइम है अगर आप अगले साल के, अभी बहुत सारे स्टूडेंट तो इस साल का Tier 2 जो है उसे टारगेट कर रहे हैं। मैं खुद पर्सनली एक बैच के अंदर हज़ारों स्टूडेंट्स को टीच कर रहा हूँ, है तो जिन्होंने टीयर 1 क्लियर कर लिया है उनके लिए Tier 2 की तैयारी तो पहले से स्टार्ट हो गई थी, रिजल्ट आने के बाद नहीं, तब तो बहुत ही कम टाइम है, है? बहुत पहले से स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। हाँ, जो बच्चे 2023 की तैयारी अभी करेंगे, जिनका ये जो टारगेट है एसएससी के किसी भी एग्ज़ाम का, तो उनके लिए बेस्ट टाइम है, ठीक है। Then next, आपको जो अपने e1 coaching center के कोर्सेज़ हैं वो बेस्ट क्यों हैं, कौन कौन से बेस्ट कोर्सेज़ हैं, कौन से हैं, क्यों हैं, ये सब मैं आपको बताऊंगा। और नेक्स्ट तीन दिनों के लिए मैं फ़ीस डाउन करूंगा हर एक कोर्स की, और क्यों कर रहा हूं ये भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। फिलहाल क्या है, एक बार नज़र मार लेते हैं। देखो, why this is the best time for SSC 2023 aspirants। भले ही आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हो, CHSL की, सीपीओ की, जनरली हम ये टारगेट करते हैं कि कोई भी एक बढ़िया सी नौकरी मिल जाए, किसी भी एग्ज़ाम के थ्रू मिल जाए, कोशिश करते हैं कि सबसे बढ़िया मिल जाए, सीजीएल के थ्रू मिल जाए। अदरवाइज़ अगर हमें CHSL के थ्रू मिलेगी, सीपीओ के थ्रू मिलेगी, तो वो हम लेंगे, उसके बाद सीजीएल की भी तैयारी करेंगे, कंटिन्यू रखेंगे, या फिर जो करेंगे नहीं करेंगे वो आपकी मर्जी है। जनरली हमें एक बढ़िया नौकरी चाहिए होती है, है ना। तो भाई अभी क्या है, चार से पाँच महीने बचे हैं, ये मैं आपको कैलेंडर के साथ बताऊंगा सभी एग्जाम्स के। चार से पाँच महीने का टाइम है अपने सीजीएल टीयर 1 के लिए, ठीक है, जब एग्ज़ाम इन्होंने बोल रखा है। एक और बात सर, एसएससी की ये आदत है, ये एग्ज़ाम बोल तो देते हैं लेकिन जनरली उस वक्त पर ये एग्ज़ाम कराते नहीं हैं, लेकिन फ़िलहाल इनकी मजबूरी हो रखी है, है? ये बात हम सभी जानते हैं कि 2024 के अंदर चुनाव होंगे, तो उसके कारण मिशन मोड पर रिक्रूटमेंट चल रही है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के अंदर, तो उस चीज़ का हम भी फ़ायदा उठाएं, हमारी गवर्नमेंट इस चीज़ का फ़ायदा उठा रही है कि भाई चुनाव के पास हम वैकेंसीज दे रहे हैं, डिफरेंट मुद्दा, एटलीस्ट वैकेंसीज निकल रही हैं, तो हम भी अगर वाकई में गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं तो हम भी उस चीज़ का फ़ायदा उठाएं और हम रिक्रूट हों। तो ये जो टाइम इन्होंने दिया है ना, most probably almost hundred percent chances हैं कि ये सारे एग्ज़ाम इसी टाइम पर होंगे और बहुत ही बढ़िया तरीके से बिना टाइम वेस्ट किए एसएससी आपको रिक्रूट कर लेगा। एसएससी की यही कमी होती थी कि भैया यार दो साल लगा दे रहे हैं पूरा काम करने में, लेकिन अब की बार ये फास्ट फास्ट काम करेंगे। अब की बार बढ़िया चांस है, सीरियस एस्पिरेंट हो, एक गवर्नमेंट जॉब चाह रहे हो एसएससी के थ्रू, तो चार से पाँच महीने का टाइम ना तो इतना है कि बहुत ही कम है कि दो महीने का टाइम है भैया तैयारी ही नहीं हो पाएगी, बहुत ही स्वीट स्वीट टाइम है, चार पाँच महीने का टाइम अगर कोई मेहनत करे, लाइब्रेरी में जाकर बैठे तो मस्त तैयारी हो जाती है।
ठीक है। और no paper delay, paper delay होने के चांसेस भी नहीं है, फास्ट रिजल्ट आएगा, बढ़िया वैकेंसीज होंगी, अगले साल भी बढ़िया वैकेंसीज होने के चांसेस हैं। तो अभी बहुत ही बढ़िया टाइम आप लोगों के लिए तैयारी करने का। तो इस कारण ताकि अभी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें, तो इसीलिए अभी मैं आप लोगों को इंसेंटिवाइज कर रहा हूँ, आपको इंसेंटिव दे रहा हूँ। अभी तैयारी अगर आप स्टार्ट करोगे तो जितने भी अपने कोर्सेज हैं उनके ऊपर जनरली जो हम फीस डाउन करते हैं जो ऑफर पीरियड के अंदर होती है उसको मैं और डाउन करूँगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे अभी एनरोल करें, अपनी पढ़ाई को अभी स्टार्ट करें। ये नहीं है कि जब नोटिफिकेशन आएगी तब स्टार्ट करेंगे। तो अगर आप अभी स्टार्ट करोगे, नंबर वन आपको फीस कम लगेगी एंड नंबर टू आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा होंगे। जैसे अभी टीयर वन का रिजल्ट आया, मैंने Tier 2 का जो कोर्स है उसका प्राइस अगर आपको बताऊँ मैंने इंक्रीज़ कर दिया कि अब कोई बच्चा ना फंसे। बच्चे बोल रहे थे सर रिजल्ट आया है Tier 2 का प्राइस, का भाई बीस दिन बचे हैं तो क्यों कोर्स में एनरोल कर रहा है यार, जैसे भी तू तैयारी कर रहा है कर ले, समझ रहे हो। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि जो बेस्ट टाइम है आपके पढ़ने का उस वक्त अगर अभी कोर्स में एनरोल करने का वक्त है तो आप अभी करो, ताकि उस चीज़ का फ़ायदा हो, ठीक है। तभी मज़ा आएगा ना जब मैक्सिमम रिजल्ट्स निकलेंगे अपने यहाँ से, ठीक है। तो भाई अभी मैं आप लोगों को क्या कर रहा हूँ, because इतने सारे एग्जाम हैं, सीजीएल है अपना जून जुलाई में होएगा, उसके बाद जुलाई अगस्त के अंदर CHSL का टीयर वन होएगा, तो इसी तैयारी के साथ ये टारगेट हो जाएगा। उसके बाद MTS है अपना अगस्त सितंबर में, उसके बाद सीपीओ है जो दिल्ली पुलिस वाला है वो अक्टूबर में होएगा। तो अभी चार से पाँच महीने ना बहुत ज़्यादा लंबा टाइम है कि हमें दो साल पढ़ना पड़ेगा, दो साल बाद एग्जाम है, क्या पता हमारी तैयारी टूट जाए। मस्त स्वीट एंड शॉर्ट टाइम है, पूरी मोटिवे मोटिवेशन के साथ आप इतने टाइम तक डेफिनेटली पढ़ सकते हैं, एक बढ़िया तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो आप जहाँ से भी पढ़ें अभी लग जाओ भाई, इसको और डिले मत करो, हैं। अगले साल आप नौकरी पकड़ लोगे, क्योंकि जिस हिसाब से अपने डिपार्टमेंट चल रहे हैं, हैं अभी बेस्ट टाइम है आपके लिए तैयारी, ठीक है। तो चलिए जी, अब हम बात करते हैं बैचेस के बारे में, जो कोर्सेज हैं e1 coaching center पर। नंबर वन, वो बेस्ट क्यों है उसके लिए मैं खुद नहीं बोलूँगा, मैं खुद भी कुछ बातें बताऊँगा। जो Tier 2 बैच के स्टूडेंट्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि भाई प्लीज़ अपने रिव्यूज़ कमेंट कर देना इस वीडियोज़ के नीचे। जो स्टूडेंट हैं, जो एग्जिस्टिंग है, अपना लेटेस्ट जो बैच चल रहा है वो Tier 2 वाला ही है फिलहाल, जो 2022 वाला। तो जो स्टूडेंट हैं वो आपको ऑनेस्टली या फिर वो सच्चाई बताएंगे आपको ना, सबसे बढ़िया। तो मैं उन्हीं से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो Tier 2 बैच के स्टूडेंट्स हैं प्लीज़ अपने जो रिव्यूज़ हैं वो नीचे कमेंट कर देना भाई कि आपका कोर्स कैसा चल रहा है, कितना का आपको सीखने को मिल रहा है, हमारा मेन मोटिव क्या है कोर्स के अंदर है, किस एनर्जी से किस मोटिव से पढ़ा रहे हैं टीचर्स, ठीक है जी। चलिए next, these will be your last batches, ये आपके लास्ट बैचेस होंगे। Not only रुपया वसूल बट आपके वक्त की कदर होगी। देखो जो बैचेज हैं ऑनलाइन एजुकेशन के कारण भाई हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार इसके आसपास में सारे सिमट लेंगे, ठीक है। जो क्वालिटी बैचेज हैं पंद्रह सौ, दो हज़ार आप मान लो, तो मेन आप ये चीज़ नहीं खो रहे, मैं आपको बताऊं, पैसा बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, बट मेन आप ये चीज़ नहीं खो रहे। अगर उस बैच की वैलिडिटी छः महीने है, साल है, अगर आपको जेन्युइन गाइडेंस ना मिले, बढ़िया इंटेंशन से गाइडेंस ना मिले, तो आप अपना टाइम खो देते हो। जो जॉब आपको इस साल मिल सकती थी एक सीरियस एस्पिरेंट को, मैं सीरियस एस्पिरेंट की बात कर रहा हूँ, नॉन सीरियस की नहीं, जो इस साल उसको जॉब मिल सकती थी वो उस बेचारे को अगले साल मिलती है। तो उस एक साल की कीमत कितनी होती है? आपकी ज़िंदगी सत्तर अस्सी सौ जितने भी साल की, उसमें से एक साल गायब हो गया। अगर एक साल वेस्ट हो गया तो आपके वक्त की हंड्रेड परसेंट कदर होएगी। आपको ऐसी गाइडेंस दी जाएगी कि इसके बाद अगर आप सीरियस एस्पिरेंट हो तो ये आपके लास्ट बैच होएंगे, इसके बाद आपको ये नहीं फील होएगा कि बैच के अंदर कोई कमी थी, कोर्स के अंदर कोई कमी थी, है? आप अगर पढ़ाई में कमी रखोगे तो अलग बात है, बैच के अंदर कोई कमी नहीं होगी, है? ये तो बहुत ईजीली आपका रुपया वसूल तो बहुत ईजीली हो जाएगा। मैं बोल रहा हूँ हम इसको भी वसूल करवाएंगे, आपके एक एक मिनट की रिस्पेक्ट करेंगे सारे टीचर्स, ठीक है। Only study with interesting teaching techniques, कोई फालतू की बातें नहीं होंगी, पढ़ाएंगे लेकिन उसको बोरिंग नहीं होने देंगे, इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ाएंगे ताकि आपको पढ़ाई में भी मज़ा आए, हैं? हमें यहाँ पर स्टैंड अप कॉमेडी ना करनी पड़े, हैं, शेरो शायरी ना करनी पड़े, हैं, पढ़ाई में ही मज़ा आ जाए, हैं, उसी तरीके से पढ़ाएंगे। And purely result oriented scientific efforts, इससे मेरा मतलब क्या है, देखो आप CGL का नाम ले लो, C G L exam, CAT exam, C D S, N D A और उसके अंदर मैं एस एस बी भी रिकमेंडेड हूँ। तो बहुत अलग अलग तरह के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम मैंने क्लियर किए हैं। पाँचवीं क्लास के अंदर ही सैनिक स्कूल कुंसुरा में मैं पढ़ा हूँ, तो उसमें कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम ही होता है वो पाँचवीं क्लास के अंदर ही, तो वो क्लियर करके उस स्कूल के अंदर एडमिशन होता है। मैं चश्मे के कारण S S B S S B recommended हूँ, मैं चश्मे के कारण मैं रह गया है, नहीं तो आज मैं शायद मेजर होता इंडियन आर्मी के अंदर, लेकिन ठीक है अभी भी बढ़िया कर रहे हैं। तो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि किन चीज़ों से एग्ज़ाम निकलता है, हमें क्या करना चाहिए, कितना रिलेवेंट पढ़ना चाहिए, कहाँ कहाँ पर बच्चों को कमी महसूस होती है, तो इसी तरीके से सारी चीज़ें जितने भी एफर्ट्स आपके टीचर्स लगाएंगे वो आपको गोल के पास लेके जाएगा। एक एक एफर्ट है, आपका एक भी एफर्ट हम वेस्ट नहीं होने देंगे कि आपने मेहनत करी और ऐसी मेहनत करी कि भैया टाइम वेस्ट हो गया, मैं अपने गोल के पास नहीं पहुंचा। तो हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देंगे बीच बीच में और बढ़िया सॉल्यूशन देंगे जिससे कि उसका रिजल्ट आएगा, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा, ठीक है भाई। तो सिर्फ पढ़ाई नहीं, जितने भी एक्सटर्नल चीज़ें हैं वो सारे भी आपको उसके अंदर बताई जाएंगी, ठीक है भाई। नेक्स्ट देन जो भी फीचर्स होते हैं कोर्सेज के वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। स्पेशली रिकॉर्डेड वीडियोज़ होंगी। स्पेशली रिकॉर्डेड वीडियोज़ का क्या मतलब है, तीन तरह के बैचेस बनाए जा सकते हैं। नंबर वन, ध्यान से सुन लीजिएगा अभी आप, ठीक है, आज के दिन आपको कैसे पढ़ना चाहिए। Number one live batches, number two live के ही रिकॉर्डेड बैचेस, लाइव को ही वीओडी बनाकर दिया जा सकता है आपको, and number three specially recorded batches. इन तीनों में क्या फ़र्क है मैं आपको बताता हूँ। देखो भाई, अगर आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो तो ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो और सीरियस एस्पिरेंट हो तो एक दूसरा सीरियस एस्पिरेंट है जो अपना टाइम वेस्ट नहीं कर रहा है और वो पढ़ रहा है। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, उसको कहीं ना कहीं एज मिलेगी, वो आपसे आगे निकल जाएगा, ठीक है। तो जो लाइव क्लासेस होती हैं बहुत बढ़िया क्लासेस है, मैं इनको बुरा नहीं बोल रहा, लेकिन इनके अंदर क्या होता है, नंबर वन एक तो टाइम वेस्ट होता है, ठीक है, चाहते ना चाहते हुए भी। एंड नंबर टू, इनके अंदर क्या होता है कि भैया जो सिलेबस है, किसी बच्चे को सिलेबस तेज़ करने की उसकी एफिशिएंसी है, किसी को स्लो पढ़ना होता है, बीच बीच में रोक रोक के पढ़ना होता है, तो बच्चा अपने अकॉर्डिंग भी उसको नहीं देख पाता, ठीक है, क्योंकि टीचर को एक स्पेसिफिक पेस पर चलना पड़ेगा, ठीक है। और टेक्नोलॉजी इतनी बढ़िया आ गई है कि इन सारी प्रॉब्लम्स को ओवरकम किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर टाइम वेस्ट होएगा, टीचर अगर बीमार हो गया तो बैच के आगे पीछे सरकने की पॉसिबिलिटी होती है, लाइफ हमारे हाथ में नहीं होती है। देन बच्चे कुछ कुछ कमेंट करते हैं, कई इरिलेवेंट कमेंट भी करते हैं, उनको रोकने के लिए भी जो गाइडेंस दी जाती है कि भाई रुक जाओ, मान जाओ, उसमें भी टाइम वेस्ट हो जाता है। अगर हम लाइव बैच को लाइव बैच के ही रिकॉर्डेड वीडियो मैं आपको दूँ तो उसमें क्या होता है, उसमें तो ना तो आप लाइव हो, ना तो आप लाइव का बेनिफिट उठा पाए हैं, ऊपर से आप रिकॉर्डेड उसको देख रहे हो, मतलब लाइव के एडवांटेज ले नहीं पाए, सारे डिसएडवांटेज ले लिए, टाइम वेस्ट उतना ही होएगा। तो ये तो सबसे वर्स्ट फॉर्मेट है, ये ओके ओके फॉर्मेट है, है? सबसे दी बेस्ट फॉर्मेट होता है ये। दी बेस्ट फॉर्मेट में इसको क्यों बोल रहा हूँ, ये रिकॉर्डेड बैचेज नहीं है सिंपली, ये स्पेशली रिकॉर्डेड बैचेज हैं, यानी कि इस पर्पज से रिकॉर्ड किए गए हैं कि सामने वाला स्टूडेंट इसको रिकॉर्डेड देख रहा है, उस पेस पर रिकॉर्ड किया जाता है जिस पेस पर सबको समझ में आएगा। अपने हिसाब से वो स्पीड को आगे पीछे कर लेगा बच्चा जिसको जल्दी समझना है। अदरवाइज इस पेस पर समझाया जाता है कि बेसिक से बेसिक अगर किसी स्टूडेंट को नहीं आता तो उसको भी समझ में आ जाएगा। और बीच में ये टाइम वेस्ट नहीं होता कि भाई तुम एक मिनट के लिए सवाल कर लो, तुम ये कर लो, फलाना बंदा ये कमेंट कर रहा है, नहीं, एक परसेंट भी आपका टाइम वेस्ट नहीं होएगा। अगर हर एक सवाल के पीछे मैं एक मिनट भी बच्चों को सोल्व करने के लिए दूँ, एक क्लास में तीस सवाल दूँ तो तीस मिनट तो ये सीधे वेस्ट हो गए, हर एक क्लास के साथ आधा घंटा वेस्ट हो गया। तो स्पेशली रिकॉर्डेड में अगर आपको क्वेश्चन करना है तो पॉज करो, सोल्व करो, फिर टीचर का सोल्यूशन देख लो, सिंपल है। और जो सिलेबस है वो टीचर की हेल्थ के ऊपर भी डिपेंडेंट नहीं है, कोई त्यौहार आ गया, ये हो गया, वो हो गया, क्लासेस डिले हो गई, नहीं। और दूसरी बात, ये लेटेस्ट सिलेबस है, लेटेस्ट रिकॉर्ड किया है हमने, क्लियर, बिल्कुल लेटेस्ट रिकॉर्ड किया है, इतना लेटेस्ट की इंग्लिश का तो अभी हुआ भी नहीं है, ठीक है भाई। तो ये बेस्ट जो फॉर्मेट है उसके अंदर सारी वीडियोस हैं, डे वन पर सिलेबस अवेलेबल हो जाएगा, कंप्लीट एंड लेटेस्ट सिलेबस है।
ठीक है। एनफ प्रैक्टिस करवाई जाएगी, एक सिंगल क्वेश्चन बाहर से नहीं करना प्रैक्टिस के लिए। No extra study material needed, इसके अलावा कहीं से कुछ भी स्टडी मटेरियल नीडेड नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जो दिया जाएगा वो मोर देन एनफ है। इसके अलावा अगर कुछ करना है तो सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट देने हैं, और मॉक टेस्ट भी मैंने आपको 25 मॉक टेस्ट टीयर 1 के फ्री दिए हैं बिना सिंगल रुपया लिए, बढ़िया क्वालिटी के, और सेक्शनल मॉक टेस्ट भी दिए हैं, हैं? और आप लोगों का इतना ज़बरदस्त सपोर्ट है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उसको रेसिप्रोकेट करने के लिए और भी फ्री चीज़ें लाते रहेंगे। तो इसके अलावा सिर्फ मॉक टेस्ट देने हैं, that's it, ठीक है भाई। बेसिक टू हाई लेवल होएगा, ठीक है। Tier 1 plus Tier 2 दोनों कवर होएंगे, Tier 1 plus Tier 2 दोनों कवर होएंगे। Tier 2 के लिए आपको अलग से कोई बैच परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे फ़िलहाल मैंने एक Tier 2 का बैच बच्चों के लिए निकाला है, तो वो इसलिए नहीं निकाला कि उसके अंदर मैं वो कंटेंट दे रहा हूँ जो मैंने Tier 1 में नहीं दिया, नहीं। इस वक्त आप मेरे साथ कम से कम टाइम में एफिशिएंटली प्रैक्टिस करना चाह रहे हो, मेरे से पढ़ना चाह रहे हो, मैं रोज़ आके पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, उसकी एक मिनिमल सी फी चार्ज की, उसके अंदर अलग नहीं पढ़ा रहे, उसी को एफिशिएंटली पढ़ाया है। Otherwise this is more than sufficient tier 1 plus tier 2 के लिए। इसी को रिपीट करते रहो, एनफ है, ठीक है। नेक्स्ट, रिलेवेंट स्टडी मटेरियल। दुनिया के अंदर अगर मैं Math की बात करूँ, इतना Math है ना, एसएससी का Math इतना सा है, आईआईटी का Math भी इतना सही है, किसी भी कैट का Math भी इतना सही है। अगर सारा Math इतना है तो, तो कुल मिलाकर हमें मैथमेटिशियन नहीं बनना, हमें उस सब्जेक्ट के अंदर पीएचडी नहीं करनी, हमें अपनी ईगो सेटिस्फाई नहीं करनी, हमें एग्ज़ाम क्रैक करना है। अगर मैथमेटिशियन बनना है तो एसएससी का एग्ज़ाम मत दो, सीडीएस का एग्ज़ाम मत दो, मैथमेटिशियन बनो अलग से, उसकी पीएचडी करो एंड उन प्रॉब्लम्स को सोल्व करो। लेकिन हमने एग्ज़ाम देना है तो एग्ज़ाम रिलेवेंट पढ़ना है ताकि कम से कम टाइम के अंदर बढ़िया रैंक के साथ एग्ज़ाम क्रैक हो जाए। बतेरे स्टूडेंट है रिलेवेंट पढ़ के एक साल के अंदर बढ़िया पोस्ट ले लेते हैं अपनी ड्रीम पोस्ट, ठीक है। तो टू द पॉइंट रिलेवेंट पढ़ाएंगे ताकि टाइम वेस्ट ना हो आपका, मिनिमम अटेम्प्ट्स के अंदर आपका सिलेक्शन हो जाए, ठीक है भाई। उसके बाद भी किसी को यह है कि मेरे को तो ईगो सेटिस्फाई करनी है, सिलेक्शन से पेट नहीं भरा, सिलेक्शन लेके बाद में आ जाना, बहुत सारी बुक दे दूंगा, वो भी फ्री में दे दूंगा, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन भी बता दूंगा कि ये ले भाई पीडीएफ ले ले, मज़े मार जॉब पे बैठ के उसको सोल्व कर, हैं अभी रिलेवेंट पढ़ ले। और रिलेवेंट का मतलब ईजी नहीं होता, ठीक है, सारे लेवल कवर किए जाएंगे लेकिन उन जगह पर एफर्ट लगाएंगे जो जॉब के पास जाने में मदद करें। क्लियर है भाई। नेक्स्ट, कई यूनिक फीचर्स हैं अपने कोर्सेज के अंदर, जहाँ जहाँ पर भी जिस चीज़ की हमें ज़रूरत फील होती है। यूनिक फीचर्स का मतलब है जो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगे एसएससी कम्युनिटी के अंदर। जैसे कि एनिमेशन के थ्रू मैं आपको मैथ्स के अंदर पढ़ाता हूँ, वो जो एनिमेशंस हैं वो मेरे खुद द्वारा बनाई गई हैं, एक Math टीचर के द्वारा बनाई गई हैं। तो जहाँ पर एनिमेशन की ज़रूरत है वहाँ पर मैं बना देता हूँ, जहाँ पर नहीं है वहाँ पर नहीं बनाता, ठीक है। ओवर सेचुरेट भी नहीं करता चीज़ों को, ठीक है। तो बढ़िया एनिमेशन के थ्रू आपको पढ़ा रखा है।
और मैं खुद वो एनिमेशन बनाता हूँ तो मेरे को पता है कि कैसी बनानी है, किसी और से करवाऊँगा तो दिक्कत होएगी। अपने थॉट प्रोसेस के हिसाब से मैं एनिमेशन बनाता हूँ जो आपकी मदद करेगी वाकई में। क्विक रिवीजन पॉइंट्स हैं जिन जिन सब्जेक्ट्स में चाहिए, जैसे Math के अंदर चाहिए, Reasoning के अंदर चाहिए, इंग्लिश के अंदर चाहिए, GK में तो है ही सारी थ्योरी, उसमें तो क्या ही क्यूआरपी होंगे, ठीक है। क्विक रिवीजन पॉइंट्स हैं। द नेक्स्ट, जहाँ जहाँ पर मेंटल टेस्ट की ज़रूरत है वहाँ पर मेंटल टेस्ट है, ताकि हम स्टेप्स को स्किप करके क्वेश्चन को कर पाएँ। स्पीड बिल्डिंग टेस्ट दे रखे हैं, कंसेप्ट बिल्डिंग टेस्ट दे रखे हैं जहाँ जहाँ पर ज़रूरत है। अब Reasoning एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जहाँ पर एक्सट्रीम प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। यहाँ पर नॉलेज तो हमें बहुत जल्दी मिल जाती है, लेकिन बहुत सारी प्रैक्टिस होनी चाहिए, तो एक्सट्रीम प्रैक्टिस सेट्स उसके अंदर दे रखे हैं। तो जहाँ पर जिस चीज़ की ज़रूरत है वहाँ पर वो चीज़ हमने दे रखी है, ठीक है भाई। और एक और बात, अब मैं आपको इतनी सारी बातें प्रॉमिस कर दूं, ठीक है, मैंने आपको बच्चों के रिव्यूज़ भी दिखा दिए कि हाँ जी सर ये है, लेकिन फिर भी अगर आप ये चाहते हैं कि नहीं मैं तो फर्स्ट हैंड ये देखना चाह रहा हूँ कि भैया कोर्स कैसे कराते हो, इतनी सारी <laughs> प्रॉमिस कर रहे हो, क्या करते हो, तो एग्जैक्टली एक एक चैप्टर कोर्स का कंप्लीट टॉपिक, ये नहीं है कि एक वीडियो एक घंटे की, दो घंटे की, दो वीडियो दो दो घंटे की, पूरा टॉपिक, एक बढ़िया बड़ा टॉपिक Math का, बढ़िया बड़ा टॉपिक Reasoning का, पूरे पूरे topic as a demo app के अंदर अवेलेबल करवा दिए हैं, ठीक है, ताकि आपको एक परसेंट भी ये फील ना हो कि मेरे को ये चीज़ नहीं चाहिए थी। हमें हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस है, बच्चों के सिलेक्शंस हो रहे हैं, हैं, बच्चों को ग्रोथ दिख रही है पढ़ के, तो हमें हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस है कि हाँ चीज़ काम की है, इसलिए पहले आपको कम्प्लीटली फ्री दिखा भी सकते हैं, ठीक है भाई। देन जो वैलिडिटी है वो बिल्कुल फ्लेक्सिबल रखी है। मान लो कोई ऐसा स्टूडेंट है कि उसको आठ महीने के लिए ही चाहिए कि मेरे को आठ महीने के लिए ही ये बैच चाहिए है, दैट्स इट, मेरी इतनी ही रिक्वायरमेंट है। कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसको चार महीने के लिए चाहिए, कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसको सिर्फ अरिथमेटिक चाहिए बट छः महीने के लिए चाहिए, है? अलग अलग रिक्वायरमेंट हो सकती हैं, बच्चे अलग अलग स्टेज पर हैं, तो जो वैलिडिटी है वो बिल्कुल फ्लेक्सिबल रखी है, ठीक है। जैसे मैथ्स आप आठ महीने के लिए एनरोल कर लो, चार महीने के लिए, बारह महीने के लिए, एग्जैक्टली सेम कंटेंट है। Reasoning छः महीने के लिए एनरोल कर लो, बारह महीने के लिए एनरोल कर लो, एग्जैक्टली सेम कंटेंट है। Math के अंदर सिर्फ अरिथमेटिक, सिर्फ एडवांस, तो मैं यहाँ पर आपको सारे ऐसे फ़ी तो उसकी दिखाऊंगा नहीं, बहुत बड़ा जंजाल सा यहाँ पर बन जाएगा, वो आप खुद जाकर ऐप में देख लेंगे। फ्लेक्सिबल वैलिडिटी है, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है उस बैच के अंदर वैसी ही फ़ी करके आप एनरोल कर सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। अपने तरफ से पूरा हंड्रेड परसेंट ये कोशिश की जा रही है कि हम टीचर्स हैं और एक बहुत ही रिस्पेक्टेबल प्रोफेशन है।
उस प्रोफेशन में उस पोस्ट की कदर करते हुए बढ़िया रिस्पेक्टफुली सारी चीज़ें आपको दें मज़े में। एक टीचर की इंडिया के अंदर स्टार्टिंग से ही इज्जत रही है इस पद की, है उसकी गरिमा को बनाए रखें, है ना। Then how to enrol in courses, ये मैं आपको बता देता हूँ। जब आप ऐप खोलेंगे तो ये आपका होम पेज है, ठीक है भाई। और यहाँ पर अपने सारे सिलेक्टेड स्टूडेंट एक तो आ भी नहीं सकते थे और एक सबकी फ़ोटो हमने कलेक्ट नहीं कर रखी, तो एक आधे फ़ोटो यहाँ पर लगाए हैं। नीचे ई वन स्टार में जाओगे तो आपको बहुत सारे फ़ोटोज़ और उनके रिव्यूज़ मिल जाएंगे, ठीक है, क्लियर है भाई। और यहाँ पर भी अभी हम इस साल से कलेक्ट करना स्टार्ट करेंगे, फिर तो पता नहीं कितने ज़्यादा हो जाएंगे, हैं। थोड़ा सा प्रोसेस ठीक किया है रिजल्ट कलेक्ट करने का, तो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे बच्चे अपने। Then next step one, जब आप ऐप खोलेंगे, यहाँ पर जब आप paid courses के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये ओपन होकर आएगा। तो यहाँ पर Tier 2 के बैचेस, मैथ्स के, Reasoning के, ठीक है, कॉम्बो बैचेस, GK बैचेस। जब आप Math के ऊपर क्लिक करेंगे तो Math के सारे बैचेस आ जाएंगे कि अरिथमेटिक इतने महीने के लिए, एडवांस इतने महीने के लिए, कंप्लीट Math इतने महीने के लिए, ये सब कुछ, ठीक है मेरे भाई। Then अगर आपने कंप्लीट डेमो देखना है, हर एक सब्जेक्ट का एक टॉपिक पूरा कंप्लीट एज ए डेमो दे रखा है। जब आप पेड कोर्स डेमो के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पेज खुल कर आएगा, ठीक है। जब आप व्यू कोर्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पेज खुल कर आएगा। हर एक सब्जेक्ट का एक कंप्लीट टॉपिक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। Math का, Reasoning का, ज्योग्राफी का, बायोलॉजी का, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ऐसे सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है भाई। जो इंग्लिश का Tier 1 का कोर्स है वो फ़िलहाल अभी अपने पास है नहीं, वो रिकॉर्ड होएगा, then उसके बाद आपके सामने आएगा, ठीक है। वो सर भी Tier 2 के अंदर बिजी हैं, तो हम ऐसा भी नहीं करते कि हर महीने नया बैच लॉन्च कर रहे हैं, उसी बैच के अंदर बच्चे को एनरोल कर दे रहे हैं कि परसेंटेज पूरा हुआ है, जैसे ही प्रॉफिट एंड लॉस स्टार्ट होएगा तो बच्चों को बोलेंगे नया बैच आ गया, नया बैच आ गया, आ जाओ एनरोल कर लो। नहीं करते भाई ऐसे, ठीक है। तो जब भी लॉन्च करेंगे एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ यहाँ पर लॉन्च करेंगे। तो नेक्स्ट थ्री डेज़ के लिए ये जितने भी अपने कोर्सेज हैं, यहाँ पर जितने भी अपने कोर्सेज हैं उनके ऊपर जो फ़ी है उनकी मैंने डाउन करवा दी है और बढ़िया डाउन करवाई है, जितनी हम नहीं डाउन करते हैं उससे ज़्यादा डाउन करवाई है। और स्पेसिफिकली जो ट्वेल्व मंथ वाले हैं, जो ट्वेल्व मंथ्स वैलिडिटी वाले कोर्सेज हैं, उनकी फ़ीस काफ़ी डाउन करवा दी है। क्लियर है? ताकि आप एक बार एनरोल करें तो तसल्ली से सिलेबस को कंप्लीट कर लें। टीयर वन के बाद Tier 2 भी आएगा, तब तक भी आपकी वैलिडिटी रह जाए और उसके बाद आप उसको रिपीट करते रहें, रिवाइज करते रहें। देखो, अगर आपने एक बार बैच कर लिया तो बहुत ही बढ़िया तरीके से करवा रखा है, लेकिन आप ज़िंदगी में कोई भी चीज़ एक बार करके हंड्रेड परसेंट नहीं सीख पाते। जब हम उसी चीज़ को दोबारा करते हैं तो और नई चीज़ें पता लगती हैं, तीसरी बार करते हैं तो और नई चीज़ें पता चलती हैं। तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक करने का सिंपल सा फंडा है कि रिलेवेंट स्टडी मटेरियल को बार बार पढ़ते रहो, बार बार पढ़ते रहो रिलेवेंट स्टडी मटेरियल को। जितनी बार करेंगे उतनी ज़्यादा बढ़िया प्रैक्टिस हो जाएगी, उतनी बढ़िया परफॉर्मेंस रहेगी। ठीक है, इतने साल हो गए कॉम्पिटिटिव एग्जाम को कि ऑलमोस्ट 90% सिलेबस तो 100% प्रिडिक्ट किया जा सकता है और उसमें इजीली सिलेक्शन आपका हो सकता है। ठीक है, 90% प्रिडिक्ट तब हो सकता है जब एग्जामिनर पूरे पैटर्न को बदल दे तो भी 90% सेम रहेगा। इसको करने वाले बच्चे 90% अचीव कर लेंगे, इसको बढ़िया से करने वाले। ठीक है, तो relevant material can be predicted, उसको बार बार करेंगे तो डेफिनेटली ईजिली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मतलब कि हवा बनाने की ज़रूरत नहीं कि कैसे होगा, क्या मैं कर पाऊंगा, नहीं। एक स्टडी मटेरियल है, पढ़ते रहो, जैसे टीचर गाइड करता है उसको बार बार रिपीट करते रहो, खत्म बात। इसके अलावा और कोई स्टेप ही नहीं है। ठीक है, साढ़े चार महीने में तो मैंने एक बहुत ही बेहतरीन जो टीचर थे उनके थ्रू कैट क्लियर कर लिया था साढ़े चार महीने में, कोचिंग में जिस दिन कदम रखा और जिस दिन एग्जाम था। ठीक है, तो नेक्स्ट तीन दिनों के लिए सारे जितने भी कोर्सेज हैं उनकी फ़ीस जो है वो डाउन है। स्पेशली जो ट्वेल्व मंथ वाले हैं उनकी थोड़ी सी ज़्यादा डाउन कर रखी हैं, और मैं अभी इसीलिए इनकी फ़ीस को डाउन कर रहा हूँ क्योंकि बेस्ट टाइम है। अभी आपको मैं डिसीज़न लेने के लिए थोड़ा सा उकसाना चाह रहा हूँ। जब नोटिफिकेशन आएगी तो उस वक्त बहुत सारे बच्चे एक्टिव होंगे, मुझे पता है, हैं बैचेज में एनरोल करने के लिए, लेकिन वो उतना बेस्ट टाइम नहीं होएगा जितना आज बेस्ट टाइम है। ठीक है, उस टाइम पर जो पढ़ना चाहेंगे ठीक है भाई, उस टाइम की उस टाइम देखेंगे, लेकिन आज दी बेस्ट टाइम है मेरे। ठीक है, अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दो अगर 2023 की तैयारी कर रहे हो। Start your amazing journey with us. है, आपकी ये जो जर्नी है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मज़ेदार होगी। अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हो तो आपके सिर पर तैयारी को बोझ नहीं बनने देंगे, गारंटी है आपको मज़ा आएगा तैयारी करते हुए। हैं, इस टाइम को आप याद रखोगे ज़िंदगी में कि प्रिपरेशन का एक वक्त था, मज़ेदार लाइफ थी, हैं, चीज़ें सीखने में बहुत मज़ा आया था। तो आपको मज़ेदार लगेगी पढ़ाई, ना कि एक बोझ लगेगी। आपको डराया नहीं जाएगा कि ये चीज़ें इतनी मुश्किल हैं, मैं इतना महान हूँ, तुम नहीं कर सकते। बहुत आसान चीज़ें हैं अगर ठीक पर्सपेक्टिव से करें तो। ठीक है भाई, कोई भी क्वेरी हो आप WhatsApp कर सकते हो या कॉल कर सकते हो इस नंबर के ऊपर। ठीक है, और जो अपनी सपोर्ट टीम है वो पूरी इंडस्ट्री के अंदर बेस्ट है। ठीक है, अगर हॉलीडे वाला दिन है, संडे है, तो WhatsApp कर दो, अगले दिन वर्किंग डे के दिन आते ही क्वेरी रिजॉल्व हो जाएगी, या कॉल कर दो कोई डाउट है तो। ठीक है मेरे भाई, तो दैट्स ऑल, इस वीडियो के अंदर इतना ही मैं कहना चाहूँगा। तो बस अब जो भी है अपनी तैयारी शुरू कर दो अगर आप वाकई में सीरियस एस्पिरेंट हो तो। ठीक है, इस साल जॉब ले सकते हो, बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, सारी चीज़ें फास्ट होएंगी, बढ़िया वैकेंसी निकलेंगी। ठीक है भाई, तो दैट्स ऑल, किसी अगले वीडियो के अंदर मिलते हैं। Take care, bye bye.